नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का एक बार फिर से एक नई वीडियो में। और आज की इस वीडियो में हम लोग इंग्लिश First Flight जो बुक है, ठीक है, उसका हम लोग एक पोएम देखने वाले हैं जिसका नाम है dust of snow. Dust of snow मतलब बर्फ़ की धूल। ओके, साथ में इस वीडियो में मैं आप लोगों को इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी बता दूंगा वीडियो के आखिरी में आ, कि कौन से क्वेश्चंस आप लोग के परीक्षा में पूछे जाते हैं। इस चैप्टर में हम लोग पहले पोएम को समझेंगे क्या है पोएम, उसके बाद हम लोग इसका क्वेश्चन आंसर देखेंगे, ठीक है। और इसमें आप लोगों को मदद के लिए यहाँ पर देखिए सभी वर्ड के यहाँ पर हिंदी लिखे हुए हैं, वर्ड मीनिंग लिखा हुआ है, और ये Pdf में आप लोगों को शेयर कर दूंगा, ठीक है। तो चलिए मैं यहाँ पर शुरू करता हूँ। और यहाँ पर dust of snow जो चैप्टर है हमारा उसको हम लोग शुरू करते हैं। सबसे पहले पोएम क्या है तो पोएम को पढ़ लेते हैं और उसके बाद हम लोग इसके क्वेश्चन आंसर की तरफ चलेंगे, ठीक है। तो यहाँ देखिएगा क्या पोएम क्या है कि the away a crow, the away a crow shook down on me the dust of snow from a hemlock tree. जिस तरह से कौवे ने मेरे ऊपर dust of snow मतलब बर्फ़ की धूल गिराई, हेमलॉक ट्री से बर्फ़ की धूल गिराई, ठीक है। आगे देखिएगा, has given my heart a change of mood and saved some part of a day I had ruined. मतलब जिस तरह से कौवे ने मेरे ऊपर बर्फ़ की धूल गिराई, उसने मेरे दिल के और मेरे मूड को चेंज कर दिया, ठीक है, बदल दिया। और बाकी का दिन जो मे, मेरा ख़राब होने वाला था उसको मैंने क्या किया, बचा लिया, ठीक है। मतलब कभी क्या था कि कभी पहले से यहाँ पर उदास होकर यहाँ पर आया हुआ था और यहाँ पर कुछ कौवे मतलब कौवा आता है और वो बैठता है। बैठने से क्या होता है, इस पेड़ में हलचल होती है। और जब ये देख पा रहे हैं आप लोग कि यहाँ पर क्या है, बर्फीला है टाइप का इलाका है, तो यहाँ पर क्या होगा कि पेड़ के ऊपर भी कुछ बर्फ़ के धूल भी जमे होंगे, जिस कारण से जब कौवा यहाँ पर बैठता है तो क्या होता है, पेड़ में कुछ हलचल होती है, डाली में कुछ हलचल होती है, जिसके कारण कुछ धूल इस कवि के ऊपर गिरते हैं। और कवि पहले से दुखी रहता है और जब उसके ऊपर बर्फ़ के कुछ धूल गिरते हैं, जिसके कारण वो, वो क्या खुशी महसूस करता है, किसी खुशी अनुभव करता है, ठीक है। चलिए इसका आप क्वेश्चन आंसर क्या है उसको मैं आप लोगों को बता देता हूँ और क्या आंसर होगा उसका, ठीक है। सबसे पहले हमको पहले ही बता देना चाहिए था, लेकिन कोई बात नहीं। Dust of snow के जो राइटर है उनका नाम क्या है, रॉबर्ट फ्रॉस्ट, ठीक है, रॉबर्ट फ्रॉस्ट याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं, रॉबर्ट फ्रॉस्ट, क्योंकि पोएम का आप लोगों को पोएट का नाम ही याद होना चाहिए, एग्जाम में ये कभी-कभी पूछ लिया जाता है, ठीक है। <clears throat> आगे बढ़ते हैं, यहाँ देखिएगा पहला क्वेश्चन क्या है, what is dust of snow. Dust of snow मतलब dust of snow क्या है। What does the poet say that has change his mood, मतलब कवि के अनुसार उसका मूड किसने बदल दिया, किसने उसके मूड को बदला, ठीक है। How has the poet's mood change, और किस तरह से कवि का जो मन होता है वो बदल जाता है। तो चलिए इसका क्या आंसर होगा उसको देख लीजिएगा। पहला क्वेश्चन है what is dust of snow. तो dust of snow का मतलब क्या होता है, the dust of snow means the fine particles of snow. Dust of snow का मतलब क्या होता है कि फाइन पार्टिकल्स मतलब छोटे छोटे कण, किसका, बर्फ़ का छोटे छोटे कण, ठीक है।
आगे बढ़ते हैं। The sudden shower of the dust of snow from the hemlock tree change the poet's mood. जो अचानक से जो बर्फ़ की धूल कुछ पेड़ से, हेमलॉक ट्री से कवि के ऊपर गिरती है वो उसके मन को बदल देती है, ठीक है। आगे देखिएगा, the poet's mood change from sad to happy. जो पोएट्स का मन होता है वो उदास से खुशी में बदल जाता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, दो नंबर क्वेश्चन देखिएगा। अब दो नंबर क्वेश्चन में आप लोगों को तीन क्वेश्चन करना होगा, ठीक है। तो यहाँ पर क्या क्वेश्चन है उसको पहले देख लीजिए। <coughs> How does Frost present nature in the in this poem, मतलब जो फ्रॉस्ट होते हैं, जो कवि होते हैं, वो उस, किस तरह से इस, किस तरह से इस पोएम में आ, को मतलब दर्शाते हैं, इस पोएम में किस प्रकृति को किस तरह से दर्शाते हैं। The following questions may help you to think and answer, मतलब ये आपको कुछ क्वेश्चंस दिए गए हैं जो आपको आंसर सोचने में मदद करेंगे, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, यहाँ देखिएगा, what are the birds that are usually named in poem, मतलब what are the birds that are usually named in poem, मतलब कि जो प्राय मतलब अक्सर जो पक्षी के नाम, किस तरह के पक्षी का नाम कविता में लिया जाता है। Do you think a crow is often mention in poem, क्या आपको लगता है कि कौवा का नाम अक्सर कविता में लिया जाता है, ठीक है। What image come to your mind when you think of a crow, आप जब कौवे के बारे में सोचते हैं तो आपके दिमाग में किस तरह का पिक्चर आता है, ठीक है। तो चलिए इसका आंसर क्या हो जाएगा उसको देख लेते हैं। यहाँ देखिएगा पहला कि जब यहाँ पर हम, हमसे क्वेश्चन पूछा है कि how does Frost present nature in this poem, तो इसके जगह पे आप आंसर इसको लिख सकते हैं कि in the poem Frost present nature in a very unconventional manner, मतलब अपरंपरागत ढंग से कवि इस पोएम में प्रकृति को अपरंपरागत ढंग से दर्शाता है, ठीक है। चलिए अब पहला क्वेश्चन जो है उसका आंसर क्या हो जाएगा उसको देख लेते हैं कि the birds that are usually named in poem are cuckoo, nightingale, sparrow, pigeon etcetera. मतलब जो अक्सर कविता में पक्षी का नाम लिए जाते हैं वो क्या होंगे, कुकू कोयल हो सकती है, बुलबुल हो सकती है, नाइटिंगेल मतलब बुलबुल हो जाता है, स्पैरो मतलब गोराया हो सकता है, और पिजन मतलब क्या हो सकता है, कबूतर हो सकता है, ठीक है। आगे देखिएगा, no I I don't think a crow is often mention in poem, मुझे नहीं लगता कि अक्सर कविता में कौवा का नाम लिया जाता, कौवा का नाम लिया जाता है, ठीक है। Generally a crow is a black bird with a harsh voice and is a consider a bad omen, मतलब अक्सर मतलब जनरली जो कौवा का, कौवा क्या होता है, जो कौवा है एक काला पक्षी है और हार्श वॉइस मतलब कठोर वॉइस है उसके, ठीक है। कंसीडर अ बैड ओमेन मतलब बैड ओमेन का मतलब क्या होता है, शगुन हो जाता है, ठीक है। कंसीडर मतलब एक बुरा शगुन को दर्शाता है, ठीक है। आगे देखिएगा, therefore Therefore the birds crow in the poem brings foreboding and depressing picture to our mind. जब हम कौवे, कौवा वर्ड, कौवा शब्द के बारे में जब सोचते हैं तो हमारे दिमाग में कैसा पिक्चर आता है? फॉरवर्डिंग का मतलब क्या होता है? अशुभ एंड डिप्रेसिंग मतलब निराशाजनक पिक्चर हमारे दिमाग में आता है, ठीक है। ये इसका आंसर हो जाएगा, इसको आप लोग नोट कर लीजिएगा, नोट करने के साथ याद भी कर लेना है। आगे देखिएगा दो नंबर क्वेश्चन है, again what is hemlock tree? Hemlock tree क्या है? Why doesn't the poet write about a more beautiful tree such as a maple or an oak or an a pine? मतलब कि जो कवि होता है वो, वो हेमलॉक ट्री को छोड़कर बाकी इन सुंदर सुंदर पेड़ के बारे में क्यों नहीं लिखता है, ठीक है। और हेमलॉक ट्री क्या होता है, इसका आंसर चलिए क्या हो जाएगा वो देख लीजिएगा। ये दो नंबर का आंसर क्या हो जाएगा? A poisonous plant with small small white flowers is a hemlock tree. मतलब जो हेमलॉक ट्री होता है कैसा होता है? एक पॉइजनस मतलब जहरीला पौधा और स्मॉल छोटे छोटे वाइट फ्लावर मतलब छोटे छोटे सफ़ेद फूल के साथ आता है एक हेमलॉक ट्री जो होता है, एक जहरीला पौधा और उसमें छोटे छोटे सफ़ेद फूल होते हैं, ठीक है। The poet does not write about a more beautiful tree such as maple or an oak or a pine. मतलब जो कवि होता है वो इन इससे इससे अच्छा मतलब वो जो पेड़ हैं मेपल, ओक और पाइन उनके बारे में नहीं, इन सुंदर पौधों के बारे में वो नहीं लिखता है। और क्यों नहीं लिखता है आगे देखिएगा, because he is touched by hemlock, क्योंकि वो हेमलॉक ट्री से प्रभावित होता है। He believes that a little things always has a large significance, और उसे लगता है कि हमें मतलब हर छोटी चीज़ का बड़ा महत्व होता है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ देखिएगा तीन नंबर क्वेश्चन है, What do the crow and hemlock represent? Crow मतलब कौवा और हेमलॉक किस चीज़ को दर्शाता है, ठीक है। जॉय और सौरो, जॉय जॉय का मतलब खुश खुशी हो जाता है और सौरो का मतलब क्या हो जाता है? दुख दुखी हो जाता है सौरो, ठीक है। What does the dust of snow that are crow shake off a hemlock tree. यहाँ देखिएगा तीन नंबर क्वेश्चन है, the crow and the hemlock tree represent sorrow, मतलब जो क्रो और हेमलॉक ट्री होते हैं वो दुख को दर्शाते हैं। The dust of snow that is shaken off the hemlock tree by the crow stand for joy that first experience. जब कौवा पेड़ के ऊपर बैठता है और उससे जब uh, कुछ बर्फ़ की धूल कवि के ऊपर गिरती है तो कवि उसको एक खुशी के रूप में अनुभव करते हैं। ही हैज़ देयरफॉर इसलिए use an unconventional tree and bird in order to contrast with joy in the form of snow. मतलब बर्फ़ की धूल से जो उनको जो खुशी के साथ वो अनुभव करते हैं, ठीक है, तो उसको एक अपरंपरागत पेड़ और पक्षी के विरोध के रूप में दर्शाते हैं, ठीक है। आगे देखिएगा, अब इसका जो मतलब लास्ट क्वेश्चन है तीन नंबर क्वेश्चन है वो क्या है?
यहाँ पर तीन नंबर क्वेश्चन है, have there been times when you feel depressed और होपलेस, मतलब क्या आप भी कभी डिप्रेस्ड और होपलेस हुए हो, निराशाजनक और उदास हुए हो। Have you experience a similar moment that change your mood at that day, मतलब इसी तरह से आपका भी uh, कुछ ऐसा हुआ हो दिन में जिसके कारण आपका जो मन हो बदल गया हो, ठीक है। तो चलिए इसका आंसर क्या हो जाएगा वो देख लेते हैं। यस, एवरीवन फील डिप्रेस्ड और होपलेस, सभी लोग कभी ना कभी उदास और निराशाजनक होते हैं एट सम टाइम, कुछ समय के लिए, ठीक है। बीइंग अ ह्यूमन बीइंग, मतलब एक हो इंसान होने के या मानव होने के नाते, ठीक है। I am no exception, मैं कोई अपवाद नहीं हूँ, मैं कोई अलग नहीं हूँ, ठीक है। डल एंड स्मोगी डेज, मतलब धुंधला और सुस्त दिन, do depress में, वो मुझे उदास निराशाजनक कर देते हैं, ठीक है। I feel sad and hopeless, मैं उदास और निराशाजनक हो जाता हूँ। The sudden appearance of the sun brighten my spirit and my mood suddenly becomes cheerful, और जैसे ही अचानक से जब सूर्य की रोशनी आती है वो मेरी आत्मा और मेरे मन को बदल देती है, मेरे मन को खुश खुश कर देती है, ठीक है। तो ये अचानक खुश कर देती है। तो यहाँ पर ही dust of snow जो चैप्टर है, पोएम है, इसमें हम लोग क्वेश्चन आंसर साथ में इसको आप लोग पूरा देख लीजिएगा, साथ में अपने दोस्तों को भी शेयर कर दीजिएगा। और इसमें मैं आप लोग को बता देता हूँ कि जो क्वेश्चंस आप लोग के परीक्षा में पूछे जाते हैं वो कौन से हैं। तो यहाँ देखिए जो पहला क्वेश्चन है ना, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये आप लोग के एग्जाम में पूछे जाते हैं, ठीक है। लेकिन आप लोग को बाकी सभी क्वेश्चंस को भी देखना है, सभी क्वेश्चंस को देखना है, ओके। तो इसको भी आप लोग कर लीजिएगा। साथ में इसमें आप लोग को वर्ड मीनिंग भी दिया हुआ है, तो आप लोग पहले वीडियो देख लीजिए, उसके बाद मैं आप लोग को Pdf सेंड कर दूंगा ताकि आप लोग नोट कर सकते हैं। आप चाहे तो वीडियो से भी नोट कर सकते हैं, ठीक है। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी लोग का। Thank you. जय हिंद, जय भारत।